मस्कार डोस्तों वीडियो में आपको यह बताने जा रहा हूँ कि क्यों महाननायक अमिटाफ बचन में अभिष्यक बचन की तعag उनके टरिफ उनके देविधू के साथ वरस बात की जा दोस्तों यह सच है कि अभिष्षक बचन की तारिफ पुब्लिकली साथ साल बाद में की तो दोस्तो ऐसा अमिता बचन ने क्यों किया और कौन सी फिलम के लिए अमिता बचन ने अभिशेख बचन के अभिने की सबसे ज़्यादा तारिफ है की इसके बारे में जानकरी मैं आपको इस वीडियो में देने जा रहा ह तो दोस्तो आपको बता दू अभिशेक बच्चन ने दो जार में फिलम रिफुजी से अपने डेब्यू किया था और दोस्तो इस फिलम में अभिशेक बच्चन का अभिने अच्छा था अलांकि फिलम बोक्स ओपिस पर ज्यादा सफल नहीं हो पाई थी दोस्तो लेकिन आपको यह बता दू कि इस फिलम के लिए अभिशेक बच्चन को क्रिटिकली एप्रिशेशंस मिला था और उनको बेस्ट अक्टर के लिए उनको कई जगर नोमिनेशन भी मिला था लेकिन दोस्तो इसके वाज़ू तो अमिताब बच्चन ने अभिशेक लिए पिता आमिता बच्चन से अभिने के लिया आज तारीफे नहीं को मिली थी तो दोस्तो इसके बाद में अभिशेक बच्चन की एक फिलम आई थी अबिशेग बचन का जबरस रोल था एशी भी जेदिख सिट के रोल में अभी से बचुनते और इस फिलम में अभी से बचं कर दो काम किया था और दोस्तों फिलम जबरस्ट रही था थी सुपरिट रही थी और अभी से अभिषेक बचन की तारीफ नहीं की एक्टिंग के लिए दोस्तों इसके बार में अभिषेक बचन की एकोई तिलम आये थी जबरदस्त यूवा जिसमें उन्होंने ललन सिंग का किर्दार निभायता और मनी रत्नम सर्ण ने इस फिलम को डाइक्ट किया था दोस्तों कर וिसे कुशन का जो अभिने था असबल हम्रेन के लिए उनको कई आवार्ण के लिए जाते उनके लिए अभिषेक बचन को नोमीनस के मिला तयू को रहने कई हवार्ण को निभाय यलिए बेस्ट आक्टर इन सपोर्टिंग नेगेटिव रोल और दोस्तों सभी ने लगवख सभी कृटिक्स नहीं आता कि अभिष्यक बचन के जो गोर आलोचक है उन्होंने भी यह तारिफ की थी कि अभिष्यक बचन ने इस फिल्म में लाजवाब अभिने किया है लेकि दोस्तों फिर भी वने अपने पिता से अपना पिता से शहबासी लिए फिल्म के लिए नहीं मिली ती दोस्तों अकिर क्यों अभीतर अभिटर्ठ बचन को अमिता बचन ने इAlists 8 है कि अभिषेग बचन को तारीफ कब मिली अमिता बचन से पहली बार यह दोस्तों 2007 में उनकी फिल्म आई थी गूरू और मनी रत्रम सर्थ नहीं से डारेक्ट किया था और इस फिल्म में अभिषेग बचन ने लाजवाब अंदार पेस किया था भी नहीं का बहुत ही जबरद अमिता बचन आप जानते हो बहुत ही जबरदस्त मंजे हुए कलाकार है एक तरह से वह अभिने की पाट साल है और दोस्तों वह अभिने की बारेकिया जानते है तो वह अपने बेटे की ऐसे ही तारीक नहीं करना चाहते थे आलंकि उन्हें पता था कि यूवा में उनका रोल और दोस्तों अभिसेख बचन नहीं अमिता बचन हर एक्टर की जब भी तारीप करते हैं तो उनकी एक्टिंग की बारेकिया देखते हैं कि इस इनको वह इतना बेहतर किया है इस फिलम को उन्होंने कितनी अच्छी तरह से अपने रोल को अंजाम दिये तो दोस्तों जब अ कि है अभी सेख बचन की तारीप की थी आपने कमाल का भीने की ए और दोस्तों इसके बाद में विया जब भी आविसेख बचन कोई अच्छी फिलम आई और अच्छी एक्टिंग अभी जब विचने ने उनकी तारीफे की जैसा की बिग बूल में उनके अभीने के लिए उन तो आज के लिए इतना है आपको यह जानकारी एफेक्ट केसा लगा आप कमेंट करके वज़से बताईएगा साथ ही दोस्तों अगर चैनल को पते सबस्क्राइब नहीं किया है तो जबू कर लीजिएगा धन्यवाद टेक केर